Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy. चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं psychology का एक छोटा सा और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जिसका नाम है प्रेरणा, जिसको बोला जाता है अभिप्रेरणा, इंग्लिश में बोलते हैं Motivation. ये B A psychology honours exam में लगभग पूछा ही जाता है, बार बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। देखिए, Motivation शब्द है ना, ये एक लैटिन शब्द से आया है और उस लैटिन शब्द का नाम है Motum. और Motum का मतलब होता है टू मूव, यानी कि गति प्रदान करता करना या फिर शक्ति देना। यानी कि Motivation, अभिप्रेरणा वह आंतरिक शक्ति है, वह आंतरिक बल है जो किसी भी इंसान को कोई भी काम करने पर मजबूर करती है, उसको क्या बोलते हैं? अभिप्रेरणा। प्रेरित इंसान जिस चीज़ के लिए वो प्रेरित है वो उसे हासिल कर लेता है। और जो इंसान प्रेरित होता है ना, वो दो तरीके से प्रभावित होता है, एक अंदर से और एक बाहर से। जब वो इंसान खुद से प्रेरित होता है, खुद से अपने अंदर से प्रेरित होता है, उसके अंदर प्रेरणा आती है, तो उसको बोला जाता है आंतरिक प्रेरणा। जैसे कि मान लीजिए किसी को प्यास लगा है, बहुत ज़ोर से प्यास लगा है, कोई इंसान है बहुत ज़ोर से, तो वो पानी पीने के लिए प्रेरित है, यानी कि उसके अंदर किस चीज़ के लिए प्रेरणा है? पानी पीने का। अगर उसे कहीं भी पानी दिख जाएगा ना, तो वो जाकर उसको हासिल कर लेगा पानी पीने के लिए, यानी कि वो पूरी तरीके से प्रेरित है, तड़प रहा है पानी पीने के लिए और उस पानी को लेकर वो पी लेगा। तो ये जो हो गया, उसके अंदर से ये खुद से हुआ है, उसके अंदर प्रेरणा जगा है, तो इसको बोलते हैं आंतरिक अभिप्रेरणा, आंतरिक Motivation. और जब कोई इंसान बाहर से प्रेरित होता है ना, बाहर से या फिर उसे कोई प्रेरित करता है, उसको बोला जाता है बाह्य अभिप्रेरणा। जैसे कि मान लीजिए आप लोग मैट्रिक की तैयारी कर रहे हैं, आपके अंदर जितना प्रेरणा है, आपके अंदर उतना प्रेरणा से प्रेरित होकर आप क्या कर रहे हैं, मैट्रिक की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन उसी में आपको आकर कोई बाहर से आकर प्रेरित कर दिया, मोटिवेट कर दिया, आपको आ, समझा दिया कि देखो तुम अगर मैट्रिक की तैयारी कर कर मैट्रिक को क्रैक कर लेते हो बहुत ही अच्छे तरीके से, तुम्हें स्कॉलरशिप मिलेगा। अगर तुम मैट्रिक में फ़ेल हो जाते हो, तुम्हारा समाज में बेइज्जती होगा, तुम्हारे माँ बाप की बेइज्जती होगी, तुम्हारे माँ बाप से लोग बार बार पूछेंगे कि तुम्हारा बेटा या फिर बेटी क्या आया, तुम्हारा माँ बाप का क्या होगा। तो यहाँ पर वो बाहर से प्रेरित कर रहा है आपको, बाहर से मोटिवेट कर रहा है, जिसके वजह से आप और भी ज़्यादा मोटिवेट होकर और भी ज़्यादा पढ़ाई करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर एक तो आप पहले से मोटिवेट थे जिससे आप पढ़ाई कर रहे थे, लेकिन बाहर से उसे किसी इंसान ने और प्रेरित कर दिया और मोटिवेट कर दिया, और भी ज़्यादा मोटिवेट हो गया, यानी कि बाह्य प्रेरित हो गया, बाह्य प्रेरणा उसको मिल गई और वो और उस चीज़ के लिए मैट्रिक एग्ज़ाम के लिए तैयारी करने लगा। तो ये क्या हो गया, ये हो गया बाह्य अभिप्रेरणा। तो इंसान दो तरीके से प्रभावित होता है, बाह्य और आंतरिक। ठीक है, जो प्रेरणा है अभी Motivation, इसको अलग अलग वैज्ञानिकों ने अलग अलग परिभाषित किया गया है Motivation को, लेकिन यहाँ पर मैं दो ही वैज्ञानिकों का नाम लिखी हूँ। पहले है Woodworth, इन्होंने क्या बताया है कि प्रेरणा व्यक्ति की वह अवस्था या तत्परता है जो उसे किसी को किसी काम को, यहाँ पर काम छूट गया है, किसी काम को करने के लिए या किन्हीं उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए निर्देशित करती है। यहाँ पर एक और वैज्ञानिक का ले ली हूँ मैं, MacDougall. MacDougall ने कहा है कि प्रेरणा प्राणी की वे शारीरिक एवं मानसिक दशाएं हैं जो निश्चित मार्गों में कार्य करने के लिए निर्देशित करती हैं। मतलब सबसे मिला जुला कर यही मीनिंग निकलता है। मेन जो फार्मूला बन सॉरी मेन जो डिफिनेशन बन रहा है वो यही है, Motivation वह आंतरिक शक्ति या फिर वह बल है जो प्राणी को कोई विशेष व्यवहार या फिर कोई विशेष कार्य करने पर बाध्य करती है। ठीक है, आपको गोल है कि मैं डॉक्टर बन जाऊँ, मैं आई ए एस ऑफिसर बन जाऊँ, तो उस आई ए एस ऑफिसर का गोल आप कित को कितना प्रेरित कर रही है। आप जितना प्रेरित होंगे उतना ही आप उस उस चीज़ अपने गोल को प्राप्त करने के लिए मेहनत करेंगे। ठीक है, और जितना कम प्रेरित रहेंगे उतना आप उतना ही कम क्या करेंगे, मेहनत करेंगे। कोई इंसान जितना ही ज़्यादा मोटिवेट रहता है ना, उतना ही ज़्यादा उस चीज़ को पाने के लिए क्या करता है, काम करता है, मेहनत करता है। और इसीलिए ज़िंदगी में सफल होने के लिए, अपने गोल्स को अचीव करने के लिए, लक्ष्य की प्राप्ति करने के लिए आपके अंदर मजबूत Motivation होना चाहिए, आपके अंदर स्ट्रॉन्ग अभिप्रेरणा होना चाहिए, ताकि आप उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कठिन से कठिन मेहनत करें, कठिन से कठिन परिश्रम करें, जिससे आपका वो लक्ष्य प्राप्त हो जाए। तो ज़िंदगी में Motivation बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और कई लोगों को मैं तो देखी हूँ कि वो मोटिवेशनल वीडियोस देखते हैं मोटिवेट होने के लिए। यहाँ तक कि मैं भी कुछ Motivationalvideo अपलोड करती हूँ ताकि लोगों को प्रेरित कर सकूँ, ताकि वो सक्सेस हो जाए। ठीक है, तो ज़िंदगी में Motivation बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और यहाँ तक कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए कि अपने खुद से, यानी कि आंतरिक प्रेरित हो, खुद से प्रेरित हो। बाहर से कोई इंसान आपको कितना प्रेरित कर सकेगा। अगर मैं प्रेरित करूंगी, मोटिवेट करूंगी, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के अंदर वो Motivation दो तीन घंटे के लिए रहेगा या फिर दो से तीन दिन के लिए रहेगा, उसके बाद फिर अपना वाला शुरू कर देंगे। तो अपने अंदर जो Motivation आप लोग खुद से प्रेरित करते हैं, खुद से Motivation उत्पन्न करते हैं ना, वो ज़्यादा दिन तक रहता है। ठीक है, और उसी से आप लोगों को सक्सेस मिलता है। तो खुद से आंतरिक अभिप्रेरणा उत्पन्न करने की कोशिश कीजिए। ठीक है, यहाँ तक हो गई क्लियर बात। लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो यहाँ तक समझ में आ गया प्रेरणा या फिर अभिप्रेरणा, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है Motivation. इसके कुछ फीचर्स है, यानी कि विशेषता है, इनको वर्गीकरण भी किया गया है। देखिए, जो प्रेरणा, जिस चीज़ से आप प्रेरित हो रहे हैं उसको बोला जाता है प्रेरक। जैसे कि मुझे भूख लगा है तो भूख से मैं प्रेरित हूँ ना, तो भूख को बोला जाता है प्रेरक, जो आपको प्रेरित करता है। ठीक है, तो प्रेरकों का भी वर्गीकरण होता है दो तरीका का, जन्मजात प्रेरक, अर्जित प्रेरक। ये सारी चीज़ें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।